अब देखो ये भागम भाग क्यों होती है यहाँ पे। देखो कुछ बंदे ज़िंदगी में कभी भी ऐसी महँगी जगहों पे नहीं आते हैं, लेकिन जब आते हैं ना तब फटके चार हो जाती है।
Here, let me break it down. Yeah, I'm gonna make it now.
तो भाई लोग कैसे हो? तो यार welcome the back back the welcome और स्वागत है आपका एक ब्रांड न्यू गलत सीन से भरे पड़े in tons PUBG mobile game play video में। और यार यहाँ मिलिट्री रैली में ही यहीं पे उतरते ही 20 किलो जाते हैं। सोचो यार कितने ज़्यादा बंदे आए होते हैं, दबा दबा के बंदे यहाँ मिलते हैं और आगे भी फाइटें होंगी। खैर फ़िलहाल यहाँ मेरे साथ कुछ बंदे और उतरे हैं और वो नहीं हटते हैं। और ये बेचारा बंदा जैसे तैसे हिम्मत करके यहाँ मिलिट्री रैली आया होगा, लेकिन यार उतरते ही पेटी बन जाती है। मेरे को नहीं लगता वो ज़िंदगी में दोबारा कभी आने वाला है इस जगह पे। और इधर देखते ही देखते कुछ ही सेकंड में पूरी की पूरी स्क्वाड हिल जाती है। पहले मैं कह रहा था यार वो अकेला बंदा यहाँ नहीं आएगा, अब मेरे ख्याल से इनकी पूरी टीम कभी भी हॉट ड्रॉप नहीं करने वाली है। दबा के पॉइंट माइनस हुए। अब मैंने बॉटों की पकड़ के क्यों पेटी बनाई? देखो यार मानो या ना मानो मेरे को कोई लालच नहीं है। हाँ ये बात झूठ है, लेकिन मैं नहीं चाहता था कि उन बेचारे बॉटों की कोई और पकड़ के बेरहमी से पेटी बना दे, इसलिए मैंने बोला यार मैं ही पेल देता हूँ। खैर उसके बाद इस वाले बिल्डिंग में आते हैं और यहाँ पे भी ऊपर बंदे बैठे पड़े हैं, तो रस करना पड़ेगा।
आगे।
और बॉटों को पेल पेल के मैं खुद बॉट वाली हरकतें करने लगा। दोनों बंदों को दबा के दबा के डैमेज दिया, लेकिन कोई नॉक तक होके नहीं दिया। खैर गोलियों की कमी बिल्कुल नहीं है, तो दबा के बर्बाद करेंगे। और ये बंदा ठीपीपी लेते लेते इतना आलसी हो गया कि यार मैं दरवाजा फोड़ चुका था, उसके बाद भी वहीं खड़ा था बंदा।
और यहाँ पे आखिरकार जाके ये टीपीपी का खेल खत्म होता है। अब देखो, अगर मैं दरवाजा नहीं तोड़ता ना, मैं ऐसे ही भगता, सौ प्रतिशत गारंटी वो बंदा टीपीपी से बाहर आता और मेरी दबा की पेटी बनाता। यही होता है यार, टीपीपी एक ऐसी चीज है जो अच्छे से अच्छे बंदों की भी पेटियां बनवा देती है। तो मैं तो फिर भी एक सस्ता खिलाड़ी हूं। खैर बगल वाली बिल्डिंग में आते हैं और इस बिल्डिंग में भी एक दो बंदे कैंप करके बैठे हैं और एक के फुट स्टेप आए थे, लेकिन बंदा गायब हो गया।
दो पुस्तक है।
और जिस हिसाब से ये लोग यहाँ पे कैंपिंग करके बैठे हैं ना, मेरे को कहीं से भी नहीं लग रहा है कि इसका टीममेट जो है वो रसरुस करने वाला है, और वो करता भी नहीं है। भाई नीचे कूदते हैं और दबा के भगना चालू कर देते हैं और भग भूग के कहीं छुप चुका है, यहीं बगल में है बंदा। अब हमारे भाई दो तीन चीजें ही कर सकते हैं, या तो ये बंदा दबा के भग सकता है, या तो दबा के कैंपिंग कर सकता है बगैर फुट स्टेप दिए, या तो भाई एक दीवार के पीछे ठिपी भी लेके खड़े होंगे। लेकिन जैसी फाइट करने का टाइम आया, नहीं यार इनसे नहीं हो पाएगा। अगर कोई सामने से बंदा भगते हुए आ रहा है तो भाई पेटी जरूर बनाएंगे, लेकिन सामने सामने वाली लड़ाई यार भैया से ना हो पाएगा। खैर उसके बाद वो तीनों बिल्डिंग खाली हो जाती है, तीनों बिल्डिंग में तीन तीन टीम बैठी होती है। अब मैं इधर पे आता हूं और यहां पे भी बंदे बैठे हैं। अब मैं बॉट फायर देता हूं, लेकिन बंदे चालाक होते हैं।
यहाँ पर आओ।
इन्हें कहीं पे भी लेटा लो, कहीं पे भी लेटा लो, ये लेटने के लिए बिल्कुल तैयार हैं। यार अभी पहला जोन ठीक से आया तक नहीं है, उसके बावजूद बंदा सांप बना पड़ा है। और ऐसे सीन यार ज्यादातर यहीं मिलिट्री रैली में होते हैं। खैर इसके बंदे कम से कम खड़े होके खेल रहे हैं। और यहां पे मैं वही अपनी सस्ती पुरानी गने चला रहा हूं, लेकिन ये लोग ग्रोजा लेके बैठे हैं। भाई कहां से मिल गई? और ग्रोजा वाला बंदा भी नॉक नुक हुआ था, यानी कि इनका टीममेट यहीं कहीं बैठा है, यहीं कहीं लेटा है। अब इन बंदों पे महंगी महंगी गन पड़ी होती है। यार ग्रोजा से महंगी गन क्या ही मिलेगी आपको, लेकिन उसके बाद भी इनके टीममेट लोग बोलते हैं कि यार नहीं, हम तो लेट के ही खेलेंगे, ग्रोजा हो चाहे एम के चौदह।
लेट के यार, लेट के खेलना नहीं छोड़ेंगे। सिर्फ वो ग्रोजा वाला बंदा चौड़ में था। खैर इसी के साथ इधर पे आता हूं और चार किल और मिल जाते हैं। मेरे को लगता है ठीक है यार, खत्म हो गया, खाली हो चुका है सीन। लेकिन इतने में ही आगे गोलियां चलती है और एक बंदा छत से भग रहा होता है, तो मैं भी गोलियां पेलता हूं। अब झाड़ी पे एडजस्ट करने की पूरी कोशिश करता हूं मैं, लेकिन यार एक दो गोली लगती है और बंदा दे करके अंदर, और अब दिक्कत हो चुकी है क्योंकि यार मेरे को कहीं से भी नहीं लग रहा वो एक अकेला बंदा होगा, भाई की पूरी टीम बैठी होगी। अब ये मिलके पेलेंगे।
मैं देता हूँ कवर।
और जैसे तैसे करके मैं कूदा फांदी पेलते हुए इधर तक आ जाता हूं। अब देखो मेरे को अच्छे से पता था कि अगर मैं भग के जाऊंगा ना ये लोग पक्का गोली पेलेंगे, लेकिन क्या करें यार, ढीठ है, सुधरती नहीं आदत, बगैर समूह किए अंधा भगता हूं। खैर जैसे तैसे पहुंच ही गए। और जैसा कि मेरे को लग ही रहा था, ये अकेला बंदा बिल्कुल भी नहीं था। एक टीममेट को मैंने नॉक किया, एक को मेरे टीममेट ने नॉक किया, और उसके बाद भी ये लोग खत्म नहीं हुए हैं। सही है यार, मतलब कभी तो जिंदगी में दो बंदे आते हैं गिन के जहां पे मैं उतरता हूं, और अभी बीस-बीस बंदे मिल रहे हैं। अब इस घर पे चार-चार बंदे थे, उसके बावजूद वो सफेद कपड़ों वाला बंदा यार भग के कल्टी होना चाहता है। भाई बहुत ही बढ़िया।
मार। मार।
मेरे को समझ नहीं आता यार, मतलब इनको लड़ाई लेने से डर लगता है, लेकिन ओपन में भग के जाने से डर नहीं लगता। आखिर कैसे ये, ये क्या सीन है ये, मेरी समझ के बिल्कुल पार है।
राइट में कमरे में वहाँ से दिख जाएगा तो लेफ़्ट में तेरे।
अब देखो ये भागम भाग क्यों होती है यहाँ पे। देखो कुछ बंदे जिंदगी में कभी भी ऐसी महंगी जगहों पे नहीं आते हैं, लेकिन जब आते हैं ना तब।
फटके चार हो जाती है, इसलिए ये लोग भगना चालू कर देते हैं। खैर अभी आगे बढ़ रहे हैं और और भी एक्शन होगा और भी बंदे भगेंगे, लेकिन उससे पहले हम धड़पड़ बात कर लेते हैं हमारे स्पॉन्सर की। तो यार इस ऐप या फिर वेबसाइट का नाम है वन एक्सबेट, जिसकी मदद से आप कई सारे games, cricket, football, volleyball, basketball और ई स्पोर्ट्स वगैरह पे बैट बूट लगा सकते हो। साथ ही साथ इसमें कई सारे मिनी गेम्स हैं, तो आप वो खेल के भी पैसे कमा सकते हो। और आपको आपके पहले डिपॉजिट में सात हज़ार रुपये तक का बोनस मिलेगा अगर आप मेरा प्रोमो कोड यूज़ करते हो, जो कि कमेंट सेक्शन में दिया गया होगा। तो हाँ यार, अगर आपको इस सब चीज़ का शौक है, आप इस ऐप को ट्राई कर सकते हो। इसकी लिंक कमेंट सेक्शन में होगी, बिल्कुल टॉप में।
मारी बहुत।
अब गेम की शुरुआत भर बंदे पैदल भग रहे थे और यहाँ पे बंदे गाड़ियां भगा रहे हैं। खैर आखिरकार जाके ये लोग गाड़ी को रोक ही देते हैं। और यार देखो, मेरे को कद्दू नहीं पता वो कितने बंदे हैं, कहीं चार पांच बंदे होंगे तो यार पकड़ के पेटी बना देंगे। इसलिए मैं साइड वाले घर पे रुकता हूं और दबा के दबा के नेट फेंकूंगा। फेंकूंगा क्यों कह रहा हूं, बर्बाद करूंगा दबा के। और जहां तक मेरे को पता है, मेरा वो सस्ता नेट घर के अंदर तक नहीं गया। और ये जो दूसरा किया, ये तो भाई दूर दूर तक नहीं था घर के अंदर, लेकिन तीसरा वाला।
ओ आजा।
अब इस मैच से पहले मैंने बहुत सारे बहुत सारे मैचेस खेले थे, सब में मैं ठिल गया था, गेम प्ले के नाम पे कद्दू कुछ नहीं बना। लेकिन जैसी ये नेट फटता है ना, मैं समझ जाता हूं कि यार इस मैच में किस्मत अपने ही साथ है, इस मैच को हारने का कोई सीन नहीं है, तो चौड़ में खेलेंगे। लेकिन वही बात है यार, अगर ज्यादा चौड़ में आ गया ना तो पेटी बनते टाइम नहीं लगता। और अभी मैं ध्यान से देखता हूं कि मेरे पे ए डब्ल्यू एम पड़ी है। अब हमारे भाई मेरे ख्याल से मिलना चाहते थे, लेकिन देखो यार अभी से मिलना यार दिक्कत टाइप हो जाएगी। और अभी तो सर्कल भी काफी बड़ा है, तो मैं क्या करता हूँ, एक शॉट पेलता हूँ भाई के, ताकि ये लोग लड़ाई करें। और यार ये लोग भी पूरे जोश में आ जाते हैं। अभी देखो, अभी तो वो लोग वहां पे बिल्कुल छुपे पड़े हैं, लेकिन थोड़ी देर में ही बहुत ही जल्द डीपी वगैरह पटकाते हैं ये मेरे पे।
अब उधर पे मेरे ख्याल से पहले चार चार बंदे बैठे थे, लेकिन यार अब सन्नाटा टाइप हो गया है। एक बंदा मुझे भगते हुए दिखता है और बाकियों का कोई नामो निशान नहीं है, यानी कि ये लोग फ्लैंक फ्लैंक मार रहे हैं। लेकिन यार देखो मेरे पे ए डब्ल्यू एम पड़ी थी तो मैं एक ही जगह पे स्कोप खोल के बैठा था और उतने में ही ये लोग कहीं और जाके गोलियां पेलते मेरे पे।
ओ।
और मैं उधर अपना सस्ता स्कोप खोल के बैठा रहा और ये लोग फ्लैंक भी मार चुके हैं। यार दिमाग काम क्यों नहीं करता ऐसे टाइम पे। खैर आखिरकार लड़ाई कर रहा है कोई
अरे एक वहीं पे रिज के नीचे शायद। एक वहीं है रिज के नीचे। पीछे चला रहा है।
और ये लोग भगते भगाते तीनों के तीनों यहां तक आ चुके हैं। यार मेरा एक गलती से हेड शॉट क्या पड़ गया, मैंने सोचा मैं ही हूं स्नाइपर, सबकी वहीं पे पेटी बनाऊंगा और ये लोग घूम घाम के फ्लैंक पेल के यहां तक आ चुके हैं। खैर अब बस मैं इंतजार कर रहा हूं कि एक और बार कोई नॉक हो जाए। अब आपने सुना होगा कि यार ये तो आदत से मजबूर है, लेकिन अभी देखने को मिलेगा। अब बताओ उस अकेले बंदे को क्या जरूरत थी, क्या जरूरत थी उस दरवाजे के सामने सांप बनने की? इतना बड़ा घर पड़ा है बगल में। ये होता है यार आदत से मजबूर जो कहते हैं ना, यही चीज होता है। और इतने में ही यहाँ पे लड़ाइयां भिड़ जाती हैं। तो यार मैं भगते हुए आता हूँ क्योंकि मैं नहीं चाहता था तीस किल का सपना इस मैच में भी टूट जाए। अब बंदे तो यहाँ पे तीन तीन बैठे हुए थे, लेकिन किल मैं बस दो ही कर पाया, यानी कि इनका एक टीममेट बाहर ही कहीं ढिल गया। खैर उसके बाद मैं यहीं घर पे बैठता हूँ, देखता हूँ कि यार गोली चला कौन रहा था। यहीं कहीं से आगे से गोली चल रही थी और आगे बहुत ज्यादा घनी झाड़ियां दिखाई देती है, यानी कि ये बंदा यहीं कहीं बैठा पड़ा है या लेटा पड़ा है।
क्या चलाया?
अब वो वाला बंदा लेटा था या बैठा था यार ये तो मेरे समझ नहीं आया, लेकिन इतना मैं जान गया कि कहीं दूर से कोई सस्ती सी गन चला रहा है, आवाज ही नहीं आ रही है।
अब यहाँ पे पहले मैं बहुत खुश था कि यार आज तो नॉक किया है, आज तो पेटी बना के रहूँगा, बिल्कुल वहीं पे पेटी बना दूँगा। लेकिन उतने में ही लिखा आता है कि यार नेट धोखा दे चुका है, सस्ता नेट है तुम्हारा, तो दिल टूट जाता है। और उतने में ही पीछे से बंदे आ जाते हैं।
करना है। ज़ोन चले पहले।
और जैसा कि मेरे को लग ही रहा था यार, इस मैच में किस्मत साथ दे रही होती है। दो दो तीन तीन गलती से हेडशॉट पेल चुका हूँ। खैर वो बंदा नॉक पड़ा है, मैं इधर खड़ा हूँ उसकी पेटी बनाने के लिए। मैंने बोला इसको तो पेल के ही जाऊँगा, फिर ये होता है।
यार
अब मैं खड़ा हूँ दूसरों की पेटी बनाने के लिए, लेकिन इतने में ही न जाने कहाँ से कोई मेरे मेरे ख्याल से खर 98 चटका देता है और यार सीधा सर पे लगती है। खैर किस्मत सही थी, लेवल तीन का हेलमेट पड़ा था, नहीं तो यार मैं नॉक हो जाता और जोन भी आने वाला है, मेरी पेटी पक्का बन सकती थी इधर पे। और यार आखिरकार जाके किसी की पेटी तो बना पाया, नहीं तो बस नॉक कर रहा हूं फिर बंदे रिवाइव हो जा रहे हैं, नॉक कर रहा हूं नेट धोखा दे रहा है, नॉक कर रहा हूं पीछे से कोई सांप कार नहीं टेढ़ पटका रहा है, लेकिन इस बार पेटी ही बनती है। अब गाड़ी लेके मैं सीधा घर के अंदर घुसता हूं और देखो वहीं सामने वाले घरों पे एक्सियन वगैरह चल रहा है, सांप घर वाले बंदों से लड़ रहे हैं, तो मैं भी हिस्सा लेता हूं इस लड़ाई पे। अब गेम खेलते टाइम पहले मेरे को लगता है यार एक आध बंदे होंगे, कोई दिक्कत नहीं है, आराम से पेलूंगा, लेकिन बाद में पता चलता है कि वहां पे दो दो टीम के बंदे हैं और वो आपस में लड़ रहे हैं। और देखो यार जितना ये आपस में लड़ेंगे ना उतना मेरा सपना टूटता जाएगा तीस किल का। इसलिए मैं सोचता हूँ यार ओपन में बिल्कुल छत पे खड़े होके स्नाइपिंग करूंगा और दिक्कतें हो जाती हैं।
यार सांप को पेल दिया।
अब उस पीछे वाले बंदे के चक्कर में यार मेरा सांप ढिल जाता है। उस सांप को मैं पेलने वाला था, बहुत करीब, बहुत करीब था मैं उसकी पेटी के, लेकिन उतने में ही मेरे को पीछे से पड़ती है और मेरे को पीछे भागना पड़ता है। और ये आगे वाले बंदे यार सांप को पेल देते हैं। पहली बार दुख हो रहा है कि एक सांप ढिल गया, क्योंकि किल कम हो गई यार मेरी। खैर ये आगे दो ही बंदे बाकी हैं और ये टूटी गाड़ी से भगते हैं।
डैमेज है।
और यार मैं सही बता रहा हूँ, मेरे पे कोई बहाना नहीं है, कोई बहाना नहीं है अपने सस्ते स्प्रे के लिए। पहले मैं मजाक में ग्रोजा प्लस छह चलाता हूँ, कद्दू कुछ नहीं करता। उसके बाद जैसे ही लाल बिंदु पेला यार, गाड़ी से बस धुआं निकलता है। खैर ये लोग उतर चुके हैं और लेट चुके हैं। अब इनका एक बंदा भग भगा के इस सैक में घुस जाता है, लेकिन दूसरा बंदा गायब हुआ पड़ा है। अब देखो यार सामने घर भी है, लेकिन वही बात है यार, आदत से मजबूर।
क्या करूँ आगे भागूं?
चलो कम से कम अपना स्प्रे यार बंदों पे तो लगा, नहीं तो मेरे को लग रहा था यार यहाँ पे मेरी पेटी बना देगा वो, इतना सस्ता स्प्रे पेल रहा था मैं। खैर इसी के साथ चिकन चुकन हो जाता है और इसका टीममेट बाहर लेटा पड़ा है। यार अच्छा खासा घर पड़ा है, बैठ जाओ उसके अंदर, नहीं हमको तो सांप ही बनना है। खैर इसी के साथ तीस किल चिकन चुकन हो जाता है और यार इतने टाइम बाद हुआ ना ये कि यार मजा ही आ गया बिल्कुल। तो आज के वीडियो में इतने भाई लोग यार, बहुत बहुत शुक्रिया वीडियो देखने के लिए। जाते जाते इस तीस किल गेम प्ले के लिए और मेरे सस्ते स्प्रे वगैरह के लिए और गलती से हेडशॉट के लिए यार लाइक ठोकना मत भूलना। और अगर आप यहाँ पे नए हो तो यार करो सब्सक्राइब और भी ऐसे ही गलत सीन वाले गेम प्ले और सस्ती कमेंट्री के लिए। और यार जाते जाते एक एक्स बैट चेकआउट करना मत भूलना, उसकी लिंक कमेंट सेक्शन में होगी बिल्कुल टॉप में। और हाँ भाई लोग, तुम्हारा भाई अब से डेली नोनो लाइफ पे रात के नौ बजे से लाइव स्ट्रीम करता है और वहां पे अभी सात हजार रुपए का, सात हजार यूसी का गिव अवे चल रहा है और साथ ही साथ बहुत ही जल्द मोबाइल फोन का भी गिव अवे होने वाला है, जैसे पिछली बार किया था। तो आओ यार, दिक्कत किधर है, फोन और मोबाइल फ्री के मिल रहे हैं, कोई एंट्री फीस नहीं है, कुछ भी नहीं, तुम्हारा भाई खुद देगा तुम्हें, दिक्कत किधर आ रही है। तो यार वहां पे मुझे फॉलो करना मत भूलना, नोनो लाइफ की लिंक भी डिस्क्रिप्शन में होगी, थोड़ा नीचे की तरफ होगी। तो आज के वीडियो में इतना भाई लोग यार, कल मिलते हैं, बाय बाय।